Welcome to all of you in my YouTube channel Learn Math Clearly. तो आप हायर मैथमेटिक्स की एबीसीडी को समझ सकें, मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स आपके लिए पेन ना क्रिएट करें, आप मैथमेटिक्स को एंजॉय कर सकें। इस पर्पज से हमने प्लेटफॉर्म पे थोड़ा सा वर्क करा है आपके लिए। एक चीज़ मैं यहाँ पे क्लियर कर दूँ, जैसे थंबनेल में आपको दिख रहा होगा Lucknow University Abstract Algebra, तो अगर अदर स्टूडेंट्स लेक्चर को देख रहे हैं तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होंगे। एलयू स्टूडेंट्स को बेनिफिट ये है कि जो अपनी वो बुक फॉलो करते हैं प्रकाशन केंद्र की UNDERGRADUATE MATHEMATICS में एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, उस बुक में उनको जिस सीक्वेंस में कंटेंट अवेलेबल है उसी सीक्वेंस में यहाँ पे एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा, उनको एक एक्स्ट्रा बेनिफिट है। और अगर अदर स्टूडेंट्स भी लेक्चर को देख रहे हैं तो कंफ्यूज नहीं होंगे। मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स आप सभी के लिए इक्वली यूजफुल है। जैसे कि मैंने चैनल पे बोला कि मेरे चैनल का मोटो है आपको मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए, इस पर्पज से हमने यहाँ पे आपके लिए एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा का पेपर पिक करा है। और अलजेब्रा स्टार्ट करने से पहले हमने दो स्पेशल लेक्चर सीरीज आपके लिए बनाई थी। वैसे तो अभी वहाँ पे ऑटोमॉर्फिज्म, साइलो थियरी, कॉन्जुगेसी, ढेर सारी लेक्चर सीरीज अवेलेबल हैं। playlist की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ बार बार, लेकिन वहाँ पे दो लेक्चर सीरीज मैं आपको सजेस्ट करता हूँ और उनका स्क्रीन पे नाम लिख के बताता हूँ। एक एक आपका ये बेसिक्स की लेक्चर सीरीज और एक नॉलेज कैप्सूल की। इन दोनों को आप जरूर विजिट कर लीजिए वहाँ पे, क्योंकि इसमें हमने आपके साथ वो सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन और एडिशनल मैथमेटिकल टूल्स शेयर करें जो आपको जानना जरूरी है। Set relation, binary operation, Cartesian product, group homomorphism, isomorphism, Klein B four group, cyclic group, ऐसी जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हैं वो इन दोनों लेक्चर सीरीज में रखी हैं, तो एटलीस्ट इनको विजिट कर लीजिएगा आप, आपके लेक्चर अंडरस्टैंडिंग में ये आपकी हेल्प करेंगे। और अदर वहाँ पे भी अवेलेबल हैं अदर लेक्चर सीरीज, उनको आप देख सकते हो। प्रेजेंट में बात करें, आज आप जो लेक्चर देख रहे हैं ये Ring-Theory की लेक्चर सीरीज का है। आज आप जो लेक्चर देख रहे हैं ये Ring-Theory की लेक्चर सीरीज को आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं। और Ring-Theory की लेक्चर सीरीज में अभी तक ढेर सारी बातें हो चुकी हैं, रिंग की definition, properties, ring homomorphism, isomorphism. और अगर जस्ट प्रीवियस लेक्चर की बात करें तो जस्ट प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करे थे। देखिए मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स जो होते हैं वो आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग से और ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं, तो हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं आपके साथ, ताकि आप प्रॉब्लम्स को कैसे अपनी थ्योरी को एक्सट्रैक्ट करना, प्रॉब्लम सॉल्व करने में कैसे अपनी थ्योरी का आप यूज कर सकते हैं, कैसे मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स को एज अ टूल आप यूज कर सकते हैं प्रॉब्लम्स ब्रेक करने में। तो ये पैटर्न हम सीख रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं अपनी थ्योरी को कन्वर्ट कर पाएँ प्रॉब्लम सॉल्विंग में, टूल में, और ज़्यादा स्ट्रांग बना सकें अपने कॉन्सेप्ट को। तो आज भी हम कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले हैं। एग्जाम्पल नंबर नाइन आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा। डिस्क्रिप्टिव एग्जामिनेशन में अगर आप अपीयर होने वाले हैं तो आपको एक पैटर्न फॉलो करना होता है लिखने का सोल्यूशन। और वैसे भी सबसे बेस्ट अप्रोच यही है क्वेश्चन को सॉल्व करने का कि सबसे पहले आप गिवन इन्फॉर्मेशन, क्वेश्चन में जो गिवन इन्फॉर्मेशन है उसको एक्सट्रैक्ट कर लीजिए, फिर आप अपना टारगेट सेट करिए कि आपको क्या फाइंड करना है, कैलकुलेट करना है या फिर प्रूफ करना है, और देन आफ्टर आप सोल्यूशन को प्रोसीड करिए। तो मैं अपने सारे प्रॉब्लम आपसे इसी, इसी सीक्वेंस में शेयर करता हूँ कि सबसे पहले मैं आपको इन्फॉर्मेशन बताता हूँ क्या गिवन है, फिर मैं दिखाता हूँ आपकी टारगेट क्या है, और फिर सोल्यूशन प्रोसीड करता हूँ। तो आज भी कुछ ऐसा ही करेंगे।
ये सबसे अच्छा अप्रोच है क्वेश्चन को ब्रेक करने का। तो देखते हैं अपने एग्जांपल नंबर नाइन में आपके साथ गिवन इन्फॉर्मेशन क्या है क्वेश्चन में और फिर देखेंगे टारगेट क्या है आपका। तो यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है, यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है कि आपके पास आर कोई रिंग है, आपके पास आर रिंग है, यू और वी रिंग के Ideals बोल दिए गए, यू और वी दो Ideals रिंग के बोल दिए गए हैं, और you plus we यानी उनका समेशन, Ideals का सम जो है वो एक नॉन एम्प्टी सेट के तरीके ये यू और we Ideals थे, इनका सम कर लिया है और इस सम को एक नॉन एम्प्टी सेट के फॉर्मेट में ऐसे डिफाइन करा है कि इसमें u small u plus v type के एलिमेंट्स आएंगे, जहाँ पे स्मॉल you आपका जनरल एलिमेंट है आइडियल you का और स्मॉल we आपका जनरल एलिमेंट रिप्रेजेंट कर रहा है इस कैपिटल बी वाले आइडियल का। आपका टारगेट क्या है, यहाँ पे प्रूफ क्या करना है, यहाँ पे आपको प्रूफ करना है to prove that u plus v, ये दोनों Ideals का जो सम है ना, जो सम है ये भी एक आइडियल होगा, is an ideal of ring R. मतलब कि अगर रिंग आर है, यू और वी दो Ideals हैं, तो उनका सम वाला जो ये नॉन एम्प्टी सेट है ये भी आइडियल होगा रिंग का, and generated by U union V. दो चीज़ें प्रूफ करनी, पहली चीज़ प्रूफ करनी है कि ये you plus we जो दोनों Ideals का सम होगा ये खुद में एक आइडियल होगा, और दूसरी चीज़ प्रूफ करनी है कि ये जो U plus V, U plus V आप आइडियल प्रूफ करेंगे ये generated by U union V, मतलब कि दोनों Ideals के union वाले सेट से ये जनरेटेड होगा। दोनों बातें समझेंगे, उससे पहले मैं आपको कुछ चीज़ें यहाँ पे रिपीट कर दूं, क्वेश्चन को थोड़ा और डाइल्यूट करके हम लोग समझेंगे। उससे पहले मैं कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे रिपीट कर दूं, जो लोग लेक्चर को वन बाई वन देख रहे हैं उनके लिए तो अच्छा उनको याद होगा, लेकिन जो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, अगर आर रिंग है, रिंग को रिपीट कर दूं, Ideals के कॉन्सेप्ट को एक बार रिपीट कर दूं, और इस नॉन एम्प्टी सेट को अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इसी नॉन एम्प्टी सेट को दोनों Ideals के सम को आपको आइडियल प्रूफ करना है और दिखाना है कि ये you union B से जनरेटेड है। तो इस सेट को समझना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जल्दी से कुछ इन्फॉर्मेशन रिपीट कर देता हूँ, फिर उसके बाद फिर से लैंग्वेज को डाइल्यूट करके क्वेश्चन को समझेंगे और अपने टारगेट पे फोकस करेंगे। फिर देखते हैं कि सोल्यूशन को कैसे प्रोसीड करा जा सकता है। तो कुछ कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे रिपीट कर दूँ आपके लिए मैं। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में आपको सबसे पहले रिंग बोला है, मैं अपने हर लेक्चर में ऑलमोस्ट क्लियर कर देता हूँ आपको। अगर आर आपके पास कोई नॉन एम्प्टी सेट है, एडिशन मल्टीप्लिकेशन दो बाइनरी ऑपरेशंस हैं, ये आपका अलजेब्राइक स्ट्रक्चर है, और अगर ये तीन बातों को फुलफिल करे तो रिंग बन जाता। वो तीन बातें क्या मैंने आपको बताई हैं, आर अंडर एडिशन आपका अबेलियन ग्रुप हो, आर अंडर मल्टीप्लिकेशन आपका सेमी ग्रुप हो, और डिस्ट्रीब्यूटिव लॉज होल्ड करें, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉज होल्ड करें। अगर ये तीनों पॉस्टुलेट्स फुलफिल हो रहे हैं तो ये अलजेब्राइक स्ट्रक्चर आपका रिंग बन जाता है। क्या बन जाता है? रिंग बन जाता है। तो अगर आर इज अ रिंग बोला जाए, अगर आर इज अ रिंग बोला जाए तो आप समझ जाइए उसके साथ दो ऑपरेशन है और तीनों पॉस्टुलेट्स हैं, पूरी स्टोरी उसके पीछे की आप समझ जाएंगे। और दूसरी बात यहाँ पे आपको यू और we Ideals बोले गए हैं। Ideals का कॉन्सेप्ट रिपीट कर दूं जल्दी से, मैंने प्रीवियस लेक्चर में आपको पढ़ाया हुआ है, फिर भी यहाँ पे रिपीट कर दूं। अगर आर कोई, आर कोई रिंग है आपके पास, आर कोई रिंग है और उसका एक नॉन एम्प्टी सेट यू है, आर रिंग है, यू कोई नॉन एम्प्टी सेट है तो यू आइडियल बन जाएगा, या फिर यू अगर आइडियल है तो दो बातों को फुलफिल करना होता है इसको। पहली बात ये होती है कि इस नॉन एम्प्टी सेट यू को आइडियल बनने के लिए यू को under addition under addition group form करना होता है, यानी कि इस नॉन एम्प्टी सेट यू को आइडियल बनने के लिए सबसे पहले एडिटिव सब ग्रुप बनना पड़ता है, रिंग का एडिटिव सब ग्रुप बनना पड़ता है। दूसरी चीज़ ये होती है कि इस नॉन एम्प्टी सेट को आइडियल बनने के लिए रिंग के एलिमेंट्स को सॉल्व करना चाहिए, उसको निगलना चाहिए। अगर इसको लैंग्वेज में कंपाइल करें तो अगर कोई देखिए स्मॉल यू कोई जनरल एलिमेंट ले लीजिए आप इस नॉन एम्प्टी सेट का, और स्मॉल are से कोई रिंग का एलिमेंट ले लीजिए R one R two R three ring में ढेर सारे एलिमेंट्स हो सकते हैं, तो आर कोई एलिमेंट रिंग से आप ले लीजिए। अब देखिए ये आर भले ही आइडियल से बाहर है, ये आर भले ही यू से बाहर है, लेकिन अगर इसका प्रोडक्ट यहाँ के एलिमेंट से करा दीजिए तो वो यहीं का होके रह जाए, मतलब उसका प्रोडक्ट इसी नॉन एम्प्टी सेट में बिलोंग करने लगे। कहने का सेंस ये है कि यू डॉट आर और आर डॉट यू ये दोनों जो प्रोडक्ट वाले एलिमेंट आए ये इसी नॉन एम्प्टी सेट को बिलोंग करें, मतलब कि ये नॉन एम्प्टी सेट रिंग के एलिमेंट्स को स्वालो करने लगे, निगलने लगे। अगर रिंग के किसी भी एलिमेंट का प्रोडक्ट यहाँ के एलिमेंट से आप करा देते हैं तो प्रोडक्ट यहीं पे बिलोंग करने लगे। लैंग्वेज में इसको लिखें तो for every for every element of the ring R and for some element U of the non empty set U क्या हो जाए, R dot U and U dot R. यहाँ पे आर और यू ये सब जनरल एलिमेंट्स हैं, जनरल एलिमेंट्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, मतलब आर रिंग का कोई भी जनरल एलिमेंट हो सकता है। तो अगर रिंग के किसी भी जनरल एलिमेंट को आप इस नॉन एम्प्टी सेट के एलिमेंट से मल्टीप्लाई करिए, इधर फ्रॉम लेफ्ट और फ्रॉम राइट, चाहे लेफ्ट से कर लीजिए राइट से कर लीजिए, तो जो प्रोडक्ट आपका आए वो प्रोडक्ट इसी नॉन एम्प्टी सेट यू को बिलोंग करे। अगर ऐसा हो रहा है, अगर नॉन एम्प्टी सेट यू आपकी दो बातों को फुलफिल कर रहा है, अंडर एडिशन अंडर एडिशन वो ग्रुप फॉर्म कर रहा है, मतलब एडिटिव सब ग्रुप फॉर्म कर रहा है, और दूसरी चीज़ ये है कि वो रिंग के एलिमेंट्स को सॉल्व कर रहा है, मतलब उनके साथ प्रोडक्ट अपने एलिमेंट्स का करा के अपने अंदर कंटेन कर रहा है, तो ये यू आपका नॉन एम्प्टी सेट आइडियल बोल दिया जाता है। ये कॉन्सेप्ट आइडियल का है, इसको आइडियल बोल दिया जाता है रिंग का। अभी यहाँ पे सिर्फ मैंने रिपीट करा है, अच्छे से समझना है तो आप प्रीवियस लेक्चर विजिट कर लेंगे, वहाँ पे आइडियल का कॉन्सेप्ट डिस्कस करा है। तो यहाँ पे आपसे क्वेश्चन में यू और वी दो आइडियल्स बोले जा रहे थे ना, क्वेश्चन में क्या गिवन था, क्वेश्चन में आपकी प्रॉब्लम गिवन था आर इज अ रिंग, तो रिंग के बारे में तो आपको क्लियर है पूरी की स्टोरी। यू और वी, यू और वी Ideals बोले गए थे रिंग के, ये बोले गए थे रिंग के दो आइडियल्स हैं। तो आइडियल्स होने के लिए क्या करा होगा, यू को जैसे आइडियल बोला तो यू ने दो बातों को फुलफिल करा होगा। पहली बात इसने अंडर एडिशन ग्रुप फॉर्म करा होगा, और दूसरी बात इसने क्या करा होगा, इसने R dot U and U dot R को अपने में कंटेन करा होगा, जहाँ पे आर आपका रिंग का जनरल एलिमेंट है और यू कोई भी एलिमेंट इस नॉन एम्प्टी सेट यू का है। तो अगर यू ने आइडियल फॉर्म करा तो उसने दो बातों को फुलफिल करा होगा, और चूंकि वी को भी आइडियल बोला गया है तो वी ने भी इन बातों को फुलफिल करा होगा, मतलब वी ने भी अंडर एडिशन ग्रुप फॉर्म करा होगा। और यहाँ पे थोड़ा सा चेंज ये कर देते हैं कि स्मॉल we से रिप्रेजेंट कर लेते हैं वी के एलिमेंट को, तो इसको आर डॉट वी कर देते हैं और वी डॉट आर कर देते हैं। कहने का सेंस वही है कि किसी भी नॉन एम्प्टी सेट को आइडियल बनना है तो दो बातों को फुलफिल करना होगा, अंडर एडिशन ग्रुप फॉर्म करना होगा, एडिटिव सब ग्रुप बनना होगा रिंग का, और रिंग के एलिमेंट्स को सॉल्व करना होगा, मतलब रिंग के एलिमेंट्स के साथ प्रोडक्ट करके प्रोडक्ट को अपने अंदर कंटेन करना होगा। तो अगर यू और we Ideals बोलेंगे तो दोनों प्रॉपर्टीज को इन्होंने फुलफिल करा होगा। अभी प्रॉब्लम में आपके और क्या गिवन है? प्रॉब्लम में गिवन इन्फॉर्मेशन आपको ये थी कि आर आपके पास रिंग था, यू और वी Ideals थे। अभी Ideals थे तो दो बातों फुलफिल करा होगा, दो बातों को, ये चीज़ तो क्लियर है ना। और इसके बाद, इसके बाद एक नॉन एम्प्टी सेट कह लीजिए या फिर कह लीजिए कि दोनों Ideals का समेशन कर, करना था। इस एक नॉन एम्प्टी सेट आपके सामने इंट्रोड्यूस करा गया था, दोनों Ideals का सम, और इसमें वो एलिमेंट्स आते हैं। देखिए सिंप्लिसिटी के लिए कस्टम है कि आप जैसे you ideal है तो स्मॉल you से डिनोट कर लेते हैं। स्मॉल you से जितने एलिमेंट्स डिनोट करेंगे ना, U one, U two, U three, ये स्मॉल you से जितने एलिमेंट डिनोट करेंगे वो सब आपके you ideal वाले होंगे, और स्मॉल we से जितने एलिमेंट रिप्रेजेंट करेंगे वो आपके we ideal के होंगे, V one, V two, V three. ये एक सिंप्लिसिटी है ताकि आपको कन्वेंशन देखने में अच्छा लगे, आप समझ सको तुरंत कि यू और वी जो है वो एलिमेंट्स कहाँ के हैं। तो जो आपका ये दोनों Ideals का सम डिफाइन हुआ है, दोनों Ideals का सम वाला नॉन एम्प्टी सेट डिफाइन करा गया है प्रॉब्लम में, वो कुछ इस तरीके है कि ये small u plus v, small u plus v जैसे एलिमेंट्स को कंटेन करेगा सच that, such that कि आपके स्मॉल you वाले एलिमेंट आइडियल यू से हैं और स्मॉल we वाले एलिमेंट आइडियल वी से हैं। मतलब ये है कि ये एक नॉन एम्प्टी सेट आपको दिया गया है जो कि दोनों Ideals का सम है, और वो इस तरीके डिफाइन है कि वो कुछ एक एलिमेंट आप उठा लीजिए यू से, एक वी से, दोनों का सम कर लीजिए, फिर कोई दूसरा एलिमेंट you we से ले लीजिए, उनका सम कर लीजिए। तो डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशंस जो बनेंगे यू और वी के एलिमेंट्स के समेशन के, वो कॉम्बिनेशंस अलग-अलग एलिमेंट को जनरेट करेंगे और वो एलिमेंट्स यहाँ पे you plus we में आएंगे। कहने का सेंस ये है, अगर इसको कुछ इस तरह समझें, इसको कुछ इस तरह समझें, देखिए ये आपका यू वाला सेट आइडियल हो गया, ये वी, ये मान लीजिए you ideal है, ये we ideal है, और ये आपकी, ये आपकी रिंग है, ये आपकी मान लीजिए रिंग है, ठीक है। यहाँ पे इंटरसेक्शन में एटलीस्ट थोड़ा सा दिखाना पड़ेगा, ये ऐसे नहीं बनेगा, इंटरसेक्शन में एक एलिमेंट दिखाना पड़ेगा आपको, क्योंकि at least, at least zero element तो दोनों में कॉमन होगा ही। तो अगर ये you ideal है, ये we ideal है, ये आपका आइडियल यू है, ये आपका आइडियल वी है और ये रिंग है, ये रिंग है। यहाँ पे इंटरसेक्शन इसलिए मैंने दिखाया क्योंकि दोनों Ideals के बीच में एटलीस्ट एक एलिमेंट तो कॉमन होगा ही, जीरो एलिमेंट। ये आपको Ring-Theory पे थोड़ा सा आप कोशिश करेंगे तो समझ में आ जाएगा कि कोई भी आइडियल आप अगर बना रहे हैं तो उनके बीच में इंटरसेक्शन जरूर होता है, क्योंकि जीरो एलिमेंट एटलीस्ट बिलोंग करेगा वहाँ पे। खैर, यहाँ पे अगर आर कोई एलिमेंट है, यू और वी दोनों Ideals हैं, तो आपका जो you plus we वाला सेट डिफाइन है, इसको मैं समझाने की कोशिश कर रहा था कि इसमें एलिमेंट्स कैसे बनेंगे, कैसे बनेंगे यहाँ के एलिमेंट। देखिए आप u1 कोई एलिमेंट u1, u2 ढेर सारे एलिमेंट्स कैपिटल इसमें आइडियल u में होंगे और v में भी तो ढेर सारे एलिमेंट होंगे v1, v2 ढेर सारे एलिमेंट होंगे। तो ऐसा करिए u1 को पिक कर लीजिए u1 को पिक कर लीजिए आइडियल u से और v1 को पिक कर लीजिए आइडियल v से और इनका सम कर लीजिए। मतलब कि u1 u1 plus v one ये आपका सॉल्व होके कोई एक एलिमेंट आएगा। इस इस नॉन एम्प्टी सेट का कोई एक एलिमेंट बनेगा। अभी फिर क्या करना है? फिर आप आइडियल यू से you to कोई एलिमेंट पिक कर लीजिए। आइडियल यू और वी में ढेर सारे एलिमेंट्स होंगे ना तो आइडियल यू से एक एलिमेंट you to pick कर लीजिए you to pick कर लीजिए और आइडियल we से कोई एलिमेंट we to pick कर लीजिए। इनको एडअप कर लीजिए, इनको एडअप कर लीजिए तो ये कोई आपका दूसरा एलिमेंट बन जाएगा। देखिए u plus v non empty set का एक एलिमेंट ये u one plus v one बना, फिर u two plus v two बना, ऐसे कोई एलिमेंट u से you three ले लीजिए, v से we three ले लीजिए। मतलब कहने का ये है कि u और v से डिफरेंट एलिमेंट्स को सेलेक्ट करके उनको एडअप करते जाइए तो आपके इस नॉन एम्प्टी सेट यानी दोनों आइडियल्स के सम में ऐसे u n v n इस टाइप के एलिमेंट बनते जाएंगे। तो अभी नॉन एम्प्टी सेट क्लियर हुआ, दोनों आइडियल्स का सम करके जो सेट डिफाइन करा गया है u plus v, ये क्लियर हो गया ना कि इसमें ऐसे एलिमेंट्स आएंगे u plus we type के एलिमेंट आएंगे सच that आपका स्मॉल u, u का एलिमेंट होगा, एक एलिमेंट v से लेना, एक एलिमेंट u से लेना, दोनों को सम करके डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स बनाना और उनका कलेक्शन आपका है दोनों आइडियल्स का सम। इतनी बातें तो हो गई गिवन इन्फॉर्मेशन की जो आपको प्रॉब्लम में गिवन है। अभी टारगेट क्या है, प्रूफ क्या करना है, आपको दो बातें यहाँ पे प्रूफ करने को बोली जा रही हैं। पहला आप ये प्रूफ करिए कि जो ये non empty set u plus v है यानी दोनों आइडियल्स का सम है, is also an ideal of the ring. मतलब ये आपका u plus v, u plus v जो दो आइडियल्स का सम है ये भी रिंग का एक आइडियल फॉर्म करेगा। मतलब जो नॉन एम्प्टी सेट आपने डिफाइन करा है वो आइडियल फॉर्म करेगा रिंग के लिए। एक बात तो ये आपको प्रूफ करनी है। दूसरी बात आपको ये प्रूफ करनी है कि ये जो u plus v ideal, पहले पार्ट में आप इसको आइडियल प्रूफ कर लेंगे। अब आइडियल प्रूफ करने के बाद आप दूसरी चीज ये शो करिए, प्रूफ करिए कि ये u plus v जो आइडियल है इज जनरेटेड बाई, ये जनरेटेड होगा, ये जनरेटेड होगा किससे, ये जनरेटेड होगा u union v से। मतलब कि u और v जो दोनों आइडियल्स थे उनके यूनियन से इस दोनों आइडियल्स के सम वाले आइडियल को जन, मतलब u plus v, u plus v may be generated by the union of both ideals u union v। ठीक है, ये चीज आपको दूसरे पार्ट में प्रूफ करनी है। तो पहले पार्ट में आपको आइडियल प्रूफ करना है अपने नॉन एम्प्टी सेट को, यानी दोनों आइडियल्स के सम को। दूसरे पार्ट में आपको प्रूफ करना है कि वो सम जो है u plus v वो जनरेटेड है उनके यूनियन से। तो जल्दी से इसको प्रूफ कर लेंगे। मैं प्रूफ करूं उससे पहले एक चीज और आपको बता दूं, पहले पार्ट में आपको जो ये प्रूफ करना है ना u plus v ideal है, तो अभी अभी मैंने आपको बताया था आइडियल कैसे प्रूफ करेंगे। लेक्चर की स्टार्टिंग में आर रिंग है और ये आपका u plus v, कोई भी नॉन एम्प्टी सेट हो सकता है, यहाँ पे आपका u plus v है जिसको आप आइडियल प्रूफ करना चाह रहे हैं। तो इसको क्या करना होगा, इसको दो बातों को फुलफिल करना होगा। पहली बात इसको ये करना होगा कि इसको u plus v जो नॉन एम्प्टी सेट है आपका, जिसको आप आइडियल प्रूफ करने की कोशिश करेंगे अभी, इसको अंडर एडिशन, इसको अंडर एडिशन आपको ग्रुप दिखाना होगा। और दूसरी बात ये करनी होगी कि अगर u plus we से कोई एलिमेंट अल्फा ले लिया, मानो यहाँ से कोई एलिमेंट अल्फा ले लिया और यहाँ से कोई एलिमेंट स्मॉल आर ले लिया, जनरल एलिमेंट, तो R dot alpha and alpha alpha dot R, ये दोनों एलिमेंट्स जो आए आपके, ये इसी u plus we को बिलोंग करें। आइडियल प्रूफ करने की यही एल्गोरिदम होती ना, मैंने आपको लेक्चर की स्टार्टिंग में आइडियल का कॉन्सेप्ट रिपीट करा कि अगर किसी भी नॉन एम्प्टी सेट को आइडियल प्रूफ करना है तो दो काम करना होगा। पहला काम ये कि उनको एडिटिव सब ग्रुप दिखाना होगा ग्रुप के लिए, और दूसरी चीज़ दिखाना होगा कि वो रिंग के एलिमेंट्स को सॉल्व कर रहे हैं। मतलब कि उनके किसी भी एलिमेंट का प्रोडक्ट अगर रिंग के एलिमेंट से आप कर दीजिए तो भले ये आर बाहर है लेकिन आर डॉट अल्फा इसी नॉन एम्प्टी सेट के अंदर आ जाए। तो u plus we को आइडियल अभी आप जब प्रूफ करेंगे तो आपको दो चीज़ें करनी होंगी, इन्हीं दोनों को एडिटिव सब ग्रुप दिखाना होगा और आपको दिखाना होगा कि वो रिंग के एलिमेंट सॉल्व कर रहा है। जल्दी से एक और कॉन्सेप्ट आपको रिपीट कर दूं। देखिए मैं अपने हर लेक्चर में आपको मैथमेटिकल टूल्स पहले दे देता हूँ, इसके टूल्स दे देता हूँ ताकि आपको ऐसा ना लगे कि चीज़ें हवा में कैसे हो रही हैं। एक चीज़ और याद दिला दूँ, आपने ग्रुप थियरी में पढ़ा था कि अगर कोई एडिटिव ग्रुप है, अगर जी अंडर एडिशन कोई ग्रुप है और एच उसका सबसेट है, अगर जी अंडर एडिशन कोई ग्रुप है और एच उसका सबसेट है और इस एच को आप सब ग्रुप प्रूफ करना चाह रहे हैं, देखिए अभी आइडियल के पहले पार्ट में आपको सब ग्रुप प्रूफ करना होगा ना, तो सब ग्रुप प्रूफ करने की एल्गोरिथम ये होती है कि अगर कोई भी दो एलिमेंट ए और बी आपने लिया अपने नॉन एम्प्टी सेट से, तो दिखा दीजिए कि for every element A B belongs to H their difference also belongs to the same non empty set H. मतलब कि अगर दो एलिमेंट कोई भी आप ए बी ले रहे हैं तो उनका डिफरेंस, उनका डिफरेंस यही एच को बिलोंग करेगा, यही एच को बिलोंग करेगा। एक्चुअल में बात ये होती है, आपको दिखाना होता है A plus B inverse belong कर रहा है, लेकिन एडिटिव इनवर्स आपका माइनस होता है। मैंने ये चीज़ आपको पढ़ाई है, जो प्योर एल्गोरिदम होती है वो ये होती है कि आपको ए प्लस बी इनवर्स को बिलोंग करवाना होता है, लेकिन मैं शॉर्टकट आपको ए माइनस बी इसलिए बोल देता हूँ क्योंकि अगर आप ए प्लस बी इनवर्स को सॉल्व करेंगे थोड़ा सा तो ये ए प्लस और एडिटिव इनवर्स आपका नेगेटिव ऑफ बी हो जाएगा। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स तो रेसिप्रोकल में आता है, लेकिन एडिटिव इनवर्स आपका नेगेटिव एलिमेंट के साथ अपीयर होता है। जैसे मैं बोलूँ ए इनवर्स बताइए आप, ए इनवर्स बताइए, जबकि ऑपरेशन आपका एडिशन है। मतलब अगर एडिटिव इनवर्स की बात करें तो नेगेटिव ऑफ ए लिखा जाता है, एडिटिव इनवर्स नेगेटिव के साथ आते हैं ना, तो अगर बी इनवर्स को सॉल्व करेंगे तो नेगेटिव बी आएगा, यानी कि फाइनली आपको ए माइनस बी को दिखाना होगा। तो अगर कोई भी for every element A B of the non empty set H you have to show that their difference also belongs to the same non empty set, मतलब उनका डिफरेंस भी एच को बिलोंग करेगा। अगर ऐसा आप दिखा पा गए तो ये प्रूफ हो जाएगा कि एच आपका एडिटिव सब ग्रुप है। ये टूल आपको हेल्पफुल होगा अभी जब आप you plus B को प्रूफ करेंगे एडिटिव सब ग्रुप, तो वहाँ पे यूजफुल होगा। चलते हैं, प्रॉब्लम क्लियर हो गई, टारगेट क्लियर हो गया, सोल्यूशन को प्रोसीड कर लेते हैं।
आपके पास मैथमेटिकल टूल्स भी अवेलेबल हो गए। प्रॉब्लम को सोल्यूशन को ज़रा प्रोसीड कर लेते हैं। यहाँ पे यहाँ पे एक बार मैं रीड कर देता हूँ, यहाँ पे एक बार रीड कर देता हूँ आपके लिए प्रॉब्लम को। देखिए गिवन पार्ट में जो चीज़ें दी हुई थी उसी को समझने की कोशिश करिए। आर रिंग है और यू और we Ideals दिए हुए थे और you plus we ये नॉन एम्प्टी सेट डिफाइन हुआ था। नॉन एम्प्टी सेट इस तरीके डिफाइन हुआ था कि यू से एलिमेंट पिक करना, वी से करना, दोनों को एडअप कर देना। तो स्मॉल you plus we ऐसे एलिमेंट्स आपके बनेंगे, U one plus V one, U two plus V two, U three plus V three, ऐसे एलिमेंट्स यहाँ पे नॉन एम्प्टी सेट में बनेंगे। तो इस non empty set U plus V को आपको दिखाना है, टू प्रूव दैट आपको दिखाना है कि ये आइडियल है रिंग का और generated by union of both ideals, मतलब you union we से जनरेटेड होगा। तो चलते हैं, पहले आइडियल प्रूफ कर लेते हैं। आइडियल के लिए क्या करना है, एडिटिव सब ग्रुप दिखाना है। इस non empty set U plus V को एडिटिव सब ग्रुप दिखाना है और दूसरी चीज़ें दिखानी कि ये रिंग के एलिमेंट को सॉल्व कर रहा है, मतलब निकल रहा है। फिर सेकंड पार्ट में आपको जनरेशन दिखाना है कि you union B से जनरेटेड है, तो उसको भी कर लेंगे। पहले आइडियल प्रूफ कर लेते हैं, अपने नॉन एम्प्टी सेट को पहले आइडियल प्रूफ कर लेते हैं। आइडियल के लिए क्या करना है, एडिटिव सब ग्रुप दिखाना है इसको रिंग का, और दूसरी चीज़ दिखानी है कि ये रिंग के एलिमेंट को सॉल्व कर रहा है। तो चलते हैं एडिटिव सब ग्रुप दिखा लेते हैं। एडिटिव सब ग्रुप में क्या करना है, ये ये आपका रिंग है और ये non empty set U plus V है, you plus we है। आपको दिखाना है एडिटिव सब ग्रुप, तो क्या करना है, यहाँ से कोई दो एलिमेंट अल्फा बीटा ले लेते हैं, अल्फा बीटा दो एलिमेंट्स ले लेते हैं नॉन एम्प्टी सेट से और दिखा देते हैं कि their difference also belongs to the same same non empty set, मतलब you plus we. अगर कोई भी दो element for every alpha beta, for every alpha beta belongs to U plus V, मतलब you plus we से, you plus we से कोई भी एलिमेंट आपने अल्फा बीटा अगर पिक करा जनरल एलिमेंट, तो उनका डिफरेंस भी इसी नॉन एम्प्टी सेट को बिलोंग करेगा। अगर ऐसा आप दिखा पाते हैं तो ये नॉन एम्प्टी सेट आपका एडिटिव सब ग्रुप बन जाएगा। और आइडियल के लिए आपको एडिटिव सब ग्रुप दिखाना है ना, तो एडिटिव सब ग्रुप दिखा लेते हैं, फिर दूसरी प्रॉपर्टी दिखाएंगे कि यहाँ से कोई आर एलिमेंट ले लेते हैं और आर अल्फा अल्फा आर दिखा देंगे बिलोंग कर रहा है। तो देखते हैं अल्फा बीटा दो एलिमेंट्स लेते हैं यहाँ पे, let any alpha beta belongs to U plus V, दो जनरल एलिमेंट्स ले लिए अपने नॉन एम्प्टी सेट से, जिसको हमें प्रूफ करना है एडिटिव सब ग्रुप। पहले एडिटिव सब ग्रुप प्रूफ करेंगे, फिर सॉल्विंग प्रॉपर्टी, दोनों हो जाएगा तो आइडियल प्रूफ हो जाएगा। फिर सेकंड पार्ट में दिखा देंगे कि ये generated by U union V है। तो एडिटिव सब ग्रुप के लिए अल्फा बीटा दो एलिमेंट्स लिया सच that, अभी अल्फा बीटा एलिमेंट्स कहाँ से लिए हैं, अल्फा बीटा एलिमेंट्स आपके you plus we के हैं, alpha element U plus V का है और you plus we के एलिमेंट्स ऐसे होते हैं ना, ऊपर स्क्रीन पे दिख रहा होगा स्मॉल you plus we, मतलब जो U plus V non empty set होता है इसके एलिमेंट्स आपके U one plus V one, U two plus V two इस टाइप के होते हैं ना। तो अगर अल्फा कोई एलिमेंट यहाँ का लिया है तो उसका स्ट्रक्चर कैसा होगा, इसका स्ट्रक्चर कैसा होगा देखिए, इसका स्ट्रक्चर कैसा होगा, अगर अल्फ़ा यहाँ से लिया है तो u plus B type में लिखा जाना चाहिए इसको, तो इसको u one plus v one लिख लेते हैं। अल्फ़ा एलिमेंट आपका u plus v non empty set से लिया गया है और यहाँ के एलिमेंट्स आपके सम में रिप्रेजेंट किए जाते हैं। दो, दो डिस्टिंक्ट एलिमेंट आप लीजिए यू और वी से, उनके सम में रिप्रेजेंट किए जाते हैं, उनके एडिशन में। तो अल्फ़ा को ऐसे करते हैं u one plus v one ले लेते हैं, अल्फ़ा आपका u plus we को बिलोंग कर रहा है ना, तो you one आपका यू से ले लेते हैं और we one we से। ऐसे ही होता है ना, पहला एलिमेंट एक एलिमेंट यू से लिया एक वी से, दोनों को एडअप कर दिया तो आपका इस, इस non empty set U plus V के एलिमेंट्स बन जाते हैं। तो एक एलिमेंट you one ले लिया, you one ले लिया यू से, we one ले लिया वी से, दोनों को एडअप कर दिया तो अल्फा टाइप, अल्फा कोई एलिमेंट बन गया। और दो एलिमेंट हमें जनरल लेके दिखाना होता उनका डिफरेंस, तो एक एलिमेंट बीटा भी लेना है, डिफरेंस हो सके एलिमेंट्स में, इसलिए यहाँ पे you to we to ले लेते हैं। यू से कोई एलिमेंट you to ले लिया, वी से we to ले लिया, उनको एडअप कर लिया, तो अल्फा बीटा इस टाइप के दो एलिमेंट्स हम अपने नॉन एम्प्टी सेट से ले सकते हैं जिसको हम एडिटिव सब ग्रुप दिखाना चाह रहे हैं। तो अल्फा इस टाइप का होगा ना, u one plus v one, beta हो जाएगा u two plus v two. यहाँ पे you one you मैंने स्टार्टिंग में बता दिया था कि स्मॉल you से जितने भी रिप्रेजेंटेशन होंगे सब आपके आइडियल यू को बिलोंग करेंगे, और स्मॉल we से जितने भी एलिमेंट रिप्रेजेंट होंगे we one we to जितने भी होंगे सब आपके नॉन एम्प्टी सेट वी यानी कि आइडियल we को बिलोंग करेंगे। तो अल्फा बीटा दो एलिमेंट ले लिया, जल्दी से देख लेते हैं क्या इनका डिफरेंस जो है वो बिलोंग कर रहा है you plus we में। तो so alpha plus beta inverse, ये मैंने एल्गोरिथम में आपको बताई थी कि एक्चुअल में आपको दिखाना होता alpha plus beta inverse belongs to U plus V, लेकिन अगर आप इसको सॉल्व करेंगे एडिटिव इनवर्स की बात हो रही तो बीटा इनवर्स आपका माइनस ऑफ बीटा आ जाएगा और ये अल्फा माइनस बीटा बन जाएगा। यानी कि आप शॉर्टकट में आप यही समझिए कि दोनों का डिफरेंस आपको दिखाना है। तो अल्फा बीटा ले लिया और इनका डिफरेंस देखते हैं क्या आता है। अल्फा को आप ऐसे लिख लीजिए u one plus v one और बीटा को आपने क्या लिया u two plus v two लिख लेते हैं। जरा इसको प्रोसीड कर लें, सॉल्व कर लें, यू को एक पास कर लें, वी को एक पास कर लें, तो ये आपका हो जाएगा u one minus u two plus v one minus v two, ऐसे हो जाएगा ना, u one minus u two plus v one minus v two. और एक बात बताइए, u plus B जो आपका ये नॉन एम्प्टी सेट था इसमें एलिमेंट्स आते कैसे थे? कोई भी एलिमेंट अगर बोले मैं u plus we में बिलोंग करूंगा तो आप कैसे चेक करोगे बिलोंग कर रहा है कि नहीं? अगर उसका स्ट्रक्चर, अगर उसका चेहरा u plus we के फॉर्मेट में हो, मतलब एक एलिमेंट u से एक v से लेके सम करा गया हो, अगर ऐसे स्ट्रक्चर उसका है तो वो बिलोंग करेगा यहाँ पे। और यहाँ पे देख के बताइए u one minus u two, u one element आपका कहाँ का है? You one आपका यू का है, you to भी आपका यू का है, और यू खुद में क्या है? क्वेश्चन की स्टार्टिंग में बोला था ना कैपिटल यू आपका आइडियल है, और आइडियल है तो एडिटिव सब ग्रुप तो रिंग का रहा ही होगा। इसका मतलब अगर you one ideal you में है, you to ideal you में है, तो उनका डिफरेंस भी तो आइडियल यू में रहा होगा। यहाँ पे आप u plus we को आइडियल प्रूफ करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन यू और we separately तो पहले से आइडियल हैं, क्वेश्चन में गिवन है ना, तो you one you to आपके आइडियल्स के हैं तो उनका डिफरेंस भी आइडियल यू में होगा। मतलब u one minus u, u one minus u two ये आइडियल यू का एलिमेंट है और v one minus v ideal v का एलिमेंट है।
अभी देखिए ये दो एलिमेंट्स के सम के फॉर्मेट में alpha minus beta inverse, alpha minus beta जो आपका आया ये u one minus u two plus v one minus v two के फॉर्मेट में आया, जहाँ पे ये u one minus u two आपका यू का एलिमेंट है, v one minus v two v का एलिमेंट है। तो यू और वी के एलिमेंट्स के सम के फॉर्मेट में अल्फा माइनस बीटा आया, इसका मतलब ये u plus we ideals के सम को के वाले नॉन एम्प्टी सेट में बिलोंग करेगा। यहाँ तक कोई डाउट नहीं है ना, ये कैसे यहाँ पे बिलोंग कर रहा है। यहाँ पे वही एलिमेंट बिलोंग करते हैं जिनका पहला एलिमेंट यू से हो, दूसरा वी से हो, और यहाँ पे u one minus u two u से होंगे ना, u one ideal u में है, you to वहाँ पे है, तो यू चूंकि आइडियल खुद में है तो u one minus u two भी आपका यहीं पे होगा। ऐसे ही v one minus v two, v one minus v two आपका आइडियल we में होगा, चूँकि यू और वी तो खुद में आइडियल बोले गए हैं ना। इस तरीके आप देख सकते हो आपका ये, आपका ये जो non empty set U plus V है ये एडिटिव सब ग्रुप प्रूफ हो गया, ये आपका यू प्लस वी को बिलोंग कर गया। इसका मतलब because U and V are ideals of R, यहाँ पे नीचे मैंने एक्सप्लेनेशन भी लिखा है कि यू और वी Ideals हैं, इसीलिए ये आपका u one minus u two U को बिलोंग करेगा, v one minus v two V को बिलोंग करेगा, और दोनों मिलकर इस फॉर्मेट को बना देंगे कि ये यू प्लस वी को बिलोंग करने लगे। यहाँ के एलिमेंट्स जैसा स्ट्रक्चर आ गया इनका। It implies that U and V are additives, it implies that कि आपका ये U plus V additive sub group हो गया। पहली चीज़ ये प्रूफ करनी थी ना, एडिटिव सब ग्रुप प्रूफ करना था, प्रूफ कर लिया। अभी आइडियल प्रूफ करने के लिए एक काम तो और करना होता है ना, सॉल्विंग प्रॉपर्टी दिखानी होती। आइडियल प्रूफ करने के लिए एक काम और करना है, ये रिंग आर है, ये यू प्लस वी वाला नॉन एम्प्टी सेट है। ऐसा करते हैं यहाँ से एलिमेंट अल्फा ले लेते हैं, यहाँ से आर ले लेते हैं रिंग से, और दिखा देते हैं R dot alpha and alpha dot R also belongs to the same non empty set U plus V, जिसको आप आइडियल दिखाना चाह रहे हैं। एडिटिव सब ग्रुप तो प्रूफ हो गया क्योंकि अल्फा माइनस बीटा का डिफरेंस बिलोंग कर गया। अभी देखिए चूंकि यू और वी तो आपके Ideals क्वेश्चन में गिवन है, it implies that U and V are additive subgroups of the ring R. चूंकि ये Ideals हैं तो आइडियल की प्रॉपर्टी होती है, वो खुद में तो एडिटिव सब ग्रुप होगा ही। यू और we ideal बोले गए तो ये एडिटिव सब ग्रुप रहे होंगे रिंग के। इसका मतलब ये है कि अगर you one you to दो एलिमेंट्स आप आइडियल यू से लीजिए तो इनका difference u one minus u two तो आइडियल यू में बिलोंग करा होगा ना, इनका डिफरेंस बिलोंग करा होगा, और वी वन वी टू लेते हैं तो उनका डिफरेंस बिलोंग करा होगा। इट मीन्स कि आपका यू प्लस बी जो आइडियल है, यू प्लस बी जो आपका नॉन एम्प्टी सेट है वो एडिटिव सब ग्रुप फॉर्म कर रहा है। ये बात तो ऊपर भी क्लियर हो गई थी। अभी हमको प्रूफ करना है यहाँ पे कि ये रिंग के एलिमेंट्स को निगल रहा है, तो दो काम वही करना है, आर और अल्फा लेते हैं। आर कोई रिंग से एलिमेंट ले लिया, further let any R, small R मतलब जनरल एलिमेंट रिंग का, and alpha belongs to U plus V. दो एलिमेंट ले लिया, रिंग से एक एलिमेंट ले लिया और यू प्लस वी से एक ले लिया, और दिखा देते हैं कि इनका प्रोडक्ट आर अल्फा और अल्फा आर आपके यू प्लस वी को बिलोंग करेगा। तो आर अल्फा को सॉल्व कर लेते हैं। अभी अल्फा के बारे में कोई डाउट नहीं ना, अल्फा आपका यू प्लस वी का एलिमेंट है तो ऐसे लिखा जाएगा u one plus v one, इसी फॉर्मेट में लिखना होगा ना, अल्फा चूंकि यू प्लस वी से आप ले रहे हो तो इसी फॉर्मेट में लिखना होगा।
तो आर अल्फा देखिए, आर अल्फा का कैसे लिख सकते हैं, आर अल्फा की वैल्यू अंदर लिख देते हैं U one plus V one. Alpha का रिप्रेजेंटेशन ऐसे ही कर सकते हैं ना U one plus V one के फॉर्मेट में, क्योंकि आप इसको यू प्लस वी से ले रहे हो, तो U one plus V one हो गया। और जरा मल्टीप्लाई कर लीजिए लेफ्ट से, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉज होल्ड करेंगे ना, are you one we one ये सारे एलिमेंट्स हैं तो रिंग आर के, और रिंग के पॉस्टुलेट नंबर थ्री को ध्यान से याद करिए, वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटिव लॉज बोले गए थे होल्ड करते हैं, तो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉज होल्ड करते हैं तो आर को डिस्ट्रीब्यूट कर लें, R U one plus R V two ये हो जाएगा। अभी मुझे एक बात बताइए, U one, U one sorry ये you ideal, you तो आपका आइडियल है ना, और वी भी आइडियल था, तो चूंकि यू और वी खुद में आइडियल हैं तो ये रिंग के एलिमेंट्स को तो सॉल्व करेंगे ना आइडियल की प्रॉपर्टी से। इसका मतलब R U one, R U one कहाँ पे बिलोंग करेगा, यू में, और आर वी वन वी में बिलोंग करेगा। तो बन गई वही बात ना, पहला एलिमेंट यू का, दूसरा एलिमेंट वी का, ये आर यू वन यू का एलिमेंट हो गया, क्योंकि यू खुद में आइडियल है तो इसने आर के, आर को सॉल्व किया होगा, और यहाँ पे वी भी खुद में आइडियल है तो आर वी वन वी को बिलोंग करेगा। अभी पहला एलिमेंट यू का, दूसरा एलिमेंट वी का, दोनों का एडअप कर दिया तो फॉर्मेट क्या बना, फॉर्मेट आर अल्फा का फॉर्मेट ये बन गया सॉल्व करके कि ये यू प्लस वी को बिलोंग करने लगा, ये यू प्लस वी को बिलोंग करने लगा। Similarly you can also prove that यहाँ पे R alpha U plus V को बिलोंग करने लगा। सिमिलरली आप ये भी दिखा सकते हो, देखिए यहाँ पे मैंने एक्सप्लेनेशन भी लिखा है, because U belong, U and V are ideals of ring R, क्योंकि यू और वी खुद में आइडियल्स आपको क्वेश्चन में गिवन है, इसलिए ये रिंग के एलिमेंट्स को तो सॉल्व करेंगे। It implies that for every general element of the ring R and U1 belongs to ideal U, R U1 और U1 R तो आपकी U को बिलोंग करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि U खुद में आइडियल है तो इसने तो एलिमेंट्स को निकला ही होगा, सॉल्व करा होगा, तो आर यू वन और U one are you को बिलोंग करेंगे। सेम आप यही चीज़ वी के साथ भी देख सकते हो, वी भी आइडियल है तो R V one, R V one और वी वन आर भी वी को बिलोंग करे होंगे। इसीलिए यहाँ पे ये बोला गया कि आर यू वन और आर वी वन आपके यू प्लस वी को बिलोंग कर रहे हैं, क्योंकि यू प्लस वी को, यू प्लस वी को वही बिलोंग करते हैं जिनका पहला एलिमेंट यू का हो दूसरा वी का हो, और आर यू वन यू से हो गया, आर वी वन वी से हो गया, मतलब कि ये U two plus V two कुछ इस फॉर्मेट में बन गए ना, ये पहला यू का एलिमेंट दूसरा वी का एलिमेंट, तो ये यू प्लस वी को बिलोंग करे होंगे। Similarly you can also prove that alpha dot R also belongs to U plus V. यहाँ पे आपने आर अल्फा को दिखा दिया, आर अल्फा को दिखा दिया। ऐसे आप ये भी प्रूफ कर सकते हो कि अल्फा डॉट आर भी आपका यू प्लस वी को बिलोंग कर रहा है। तो आपने एडिटिव सब ग्रुप दिखा दिया और आपने दिखा दिया कि रिंग के एलिमेंट्स को सॉल्व कर रहा है, मतलब कि ये हो गया कि यू प्लस वी वाला नॉन एम्प्टी सेट जो है, hence it's proved that U plus V is also an ideal of the ring R. पहला टास्क कंप्लीट हो गया। ये तो प्रूफ हो गया कि यू प्लस वी जो आपका नॉन एम्प्टी सेट है ये आइडियल है रिंग का। आइडियल की दो बातें प्रूफ करनी होती हैं, पहला तो एडिटिव सब ग्रुप दिखा दिया, दूसरा ये कि रिंग के एलिमेंट को सॉल्व कर रहा है वो भी दिखा दिया, तो यू प्लस वी आपका आइडियल प्रूफ हो गया। अभी एक चीज़ और दिखानी थी कि यू प्लस वी आपका generated by union of both ideals, मतलब यू प्लस वी वाला जो आइडियल अभी अभी आपने प्रूफ करा मेरे साथ, इसको आपको और एक चीज़ दिखानी है कि ये U plus V generated by the union of both ideals, मतलब यू यूनियन वी से ये यू प्लस वी जो आपने आइडियल प्रूफ करा, ये जनरेटेड होगा you union we से, you union we वाले सेट से ये जनरेटेड होगा। तो इसको भी कर लेते हैं, इसको भी कर लेते हैं। अच्छा, इसको मैं करूँ उससे पहले एक रिजल्ट याद दिला दूँ आपको, इसको मैं करूँ उससे पहले एक रिजल्ट याद दिला दूँ जिसका यूज यहाँ पे करेंगे। देखो यहाँ पे, यहाँ पे एक रिजल्ट याद दिला दूँ मैं, यहाँ पे एक रिजल्ट याद दिला दूँ मैं कि अगर कुछ ऐसा हो जाए, अगर कुछ ऐसा हो जाए, आर आपकी रिंग है, आर आपकी रिंग है और एस कोई आइडियल है, आर आपकी रिंग है, एस कोई आइडियल है, और अगर ये एस आइडियल जो है आपका, अगर ये एस आइडियल, आर कोई रिंग आपके पास है और एस उसका आइडियल हो, तो अगर एस कोई आइडियल ऐसा हो जो कि, जो कि किसी भी दो, किसी भी दो, किसी भी दो आइडियल्स के यूनियन को कंटेन कर रहा हो, यानी कि you union we, अगर यू और वी भी दो आइडियल्स हैं, यू और वी भी दो आइडियल्स हैं, अगर इनके यूनियन को कंटेन कर रहा है कोई आइडियल एस, मतलब तीन आइडियल हैं, यू वी और एस तीन आइडियल्स हैं, तो अगर यू और वी दो आइडियल्स हैं और इनके यूनियन को कोई आइडियल एस कंटेन कर रहा है, और बाय the way ऐसा हो जाए कि ये एस आपका स्मॉलेस्ट आइडियल हो जाए, मतलब कि एस आपका सबसे छोटा आइडियल रिंग का है जो किसी भी दो आइडियल्स के यूनियन को कंटेन कर रहा है, अगर ऐसा हो जाए तो ये बात इम्प्लाई करती है कि आपका एस जो है वो generated by U union V है। अभी जनरेशन वाला कॉन्सेप्ट आपको उतना क्लियर मैंने नहीं करा है, तो केवल इस रिजल्ट से काम चलाएंगे जो रिजल्ट मैं आपको दे रहा हूँ कि अगर ऐसा हो जाए कोई भी आइडियल एस, कोई भी आइडियल एस स्मॉलेस्ट हो जाए, मतलब सबसे छोटा आइडियल अगर कोई है जो दो आइडियल्स के यूनियन को कंटेन कर रहा है, तो वो जो यूनियन कंटेन कर रहा है उसी से जनरेटेड होगा। अभी मैंने आपको ideal generated by a set का कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ाया है ये प्रॉब्लम, तो आप बस इस रिजल्ट से काम चलाएंगे कि अगर यू और वी दो, यू और वी दो आइडियल्स हैं और उनकी यूनियन को कंटेन करने वाला कोई स्मॉलेस्ट आइडियल एस है, मतलब आर आपकी रिंग है और एस, एस ऐसा सबसे छोटा आइडियल है रिंग का जो you union we दो आइडियल्स के यूनियन को कंटेन कर रहा है, मतलब एस के अलावा अगर कोई और आप आइडियल लीजिए लेंगे तो वो एस की साइज से बड़ा हो जाएगा। You union we, अगर ये मान लीजिए you union we वाला नॉन एम्प्टी सेट है, नॉन एम्प्टी सेट है, इसको कंटेन करने वाला आइडियल एस है, अभी एस के बाद ये मान लीजिए टी, टी भी कोई आइडियल आ जाए लेकिन टी की साइज बड़ी होगी, मतलब कि एस सबसे स्मॉलेस्ट आइडियल है, सबसे स्मॉलेस्ट आइडियल जो you union we यानी कि दो आइडियल्स की यूनियन को कंटेन करेगा वो ideal generated by U union V होता है। तो इसी कॉन्सेप्ट का यूज करेंगे हम, अभी जनरेशन दिखाना है, इसी कॉन्सेप्ट का यूज करेंगे हम। देखिए, देखिए जो कॉन्सेप्ट अभी अभी आपको बताया उसी का यूज यहाँ पे करेंगे। आइडियल तो प्रूफ कर लिया था, अभी now since zero belongs to U, आपका जीरो एलिमेंट तो बिलोंग करता है ना आइडियल में, आइडियल के रिंग में बिलोंग करता है।
यू आपके आइडियल बोले गए थे, वी आपके आइडियल बोले गए थे, तो आइडियल होने के लिए, आइडियल होने के लिए यू और वी को आइडियल होने के लिए क्या करना होगा, सबसे पहले एडिटिव ग्रुप फॉर्म करा होगा, और एडिटिव ग्रुप के लिए आइडेंटिटी, एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी की जरूरत तो पड़ी होगी ना, जीरो की जरूरत तो पड़ी होगी। तो जीरो एलिमेंट जो आपका है ये आइडियल यू में भी बिलोंग करा होगा, वी में भी बिलोंग करा होगा। अच्छा, यही रीजन था जब मैंने आपको आइडियल्स का मैप बना के दिखाया था तो मैंने ऐसे बनाया था, इंटरसेक्शन दिया था ना, मैंने जब आइडियल्स का इंटरसेक्शन बनाया था तो वहाँ फिगर में मैंने ये बात बोली थी कि कभी भी अगर हम डायग्राम बना रहे हैं और ऐसा दो आइडियल्स बना रहे हैं तो हमको इंटरसेक्शन जरूर दिखाना होता है। मैंने एक फिगर रफ करा था बना के, इसीलिए कि अगर आप इंटरसेक्शन नहीं दिखाओगे तो जीरो एलिमेंट तो कॉमन होगा ना, जीरो एलिमेंट हमेशा आइडियल्स के बीच में कॉमन होता है, इसलिए इंटरसेक्शन जरूर दिखाएंगे। किसी भी दो आइडियल बना रहे हैं तो इंटरसेक्शन होगा उनके बीच में। अभी जीरो एलिमेंट क्यों बिलोंग कर रहा है, ये बात क्लियर है ना। जीरो बोले तो एडिटिव आइडेंटिटी, यू आइडियल है तो यू ने अंडर एडिशन ग्रुप फॉर्म करा होगा और एडिटिव आइडेंटिटी जीरो को तो कंटेन करा होगा, और ठीक यही बात वी के साथ भी होगी, वी भी आइडियल है तो वी ने भी अंडर एडिशन ग्रुप फॉर्म करा होगा और एडिटिव आइडेंटिटी को कंटेन करा होगा। एडिटिव आइडेंटिटी तो एक ही होती है, यूनिक होती है जीरो, तो जीरो को दोनों ने कंटेन करा होगा एडिटिव आइडेंटिटी को, क्यों, क्योंकि वो आइडियल्स बोले गए हैं तो उन्होंने कंटेन करा होगा। ऑब्वियसली अब मुझे एक बात बताइए कि u प्लस वी वाला सेट डिफाइन कैसे था, ऐसे डिफाइन था ना, u प्लस वी ऐसे डिफाइन था, एक एलिमेंट u से लेते थे, एक v से लेते थे और उनको सम कर लेते थे, u plus v such that u आपका कैपिटल U को बिलोंग करे, v आपका कैपिटल V को बिलोंग करे। मुझे एक बात बताइए, आइडियल u से एक एलिमेंट लेना, v से लेना है, दोनों को सम करके ढेर सारे एलिमेंट्स बनाने हैं u प्लस वी के लिए। तो अगर ऐसा करें u से एलिमेंट जीरो ले लें, जीरो तो u में बिलोंग कर रहा है ना, u से एलिमेंट जीरो ले लें और v से एलिमेंट्स बदलते जाएं, ऐसे कर लें zero plus v one, zero plus v two, zero plus v three, ऐसे कर लें। यू से एक एलिमेंट जीरो ले लिया और वी के एलिमेंट्स को वेरी करते जाए, v one, v two, v three, तो क्या होगा, होगा ये कि आपका v one, v two, zero तो कोई इफेक्ट डालेगा नहीं, तो v one, v two, v three पूरा का पूरा जो वी वाला सेट है ना वो यहाँ पे कंटेंड हो जाएगा। मतलब कि अगर u को जीरो कर लें और v को वेरी करते रहें, यहाँ पे u प्लस वी के कॉम्बिनेशन से ढेर सारे एलिमेंट बना, बनाने हैं इस नॉन एम्प्टी सेट के लिए, तो अगर u को जीरो कर लें और v को वेरी करते रहें, v one, zero plus v two, zero plus v three, तो आपका ये होगा कि u प्लस वी में पूरा का पूरा सेट जो आइडियल है v वो पूरा का पूरा कंटेन्ड हो जाएगा। ये बात समझ में आ रही ना। U प्लस वी के एलिमेंट्स कैसे बनेंगे, u प्लस वी के एलिमेंट्स, u प्लस वी के एलिमेंट्स ऐसे बनते ना, एक एलिमेंट u से ले लिया, एक v से ले लिया, तो आप ऐसा करिए u से एलिमेंट जीरो ले लीजिए, u से एलिमेंट जीरो ले लीजिए और v से वेरी करिए, zero plus v one, zero plus v two, zero plus v three, ऐसे ढेर सारे एलिमेंट लीजिए। तो सारे एलिमेंट्स v के आपने ले लिए जीरो के साथ, तो वो जीरो का तो कोई इफेक्ट पड़ेगा नहीं, मतलब v one, v two, v three आप v वाले आइडियल को ही यहाँ पे कंटेन कर रहे हो। Similarly you can also, uh, you can also prove here that अगर आप ऐसा कर लीजिए, आपने जो u के साथ करा वही v के साथ आप कर लीजिए, आपने ये तो देख लिया, ये तो देख लिया कि V is contained in U union V। कैसे? आप U के एलिमेंट को जीरो लीजिए और V के एलिमेंट को वेरी करा लीजिए, तो V, V वाला आइडियल आपका ये सिंबल कंटेन्ड इन का होता है, आई होप आपको पता होगा। तो ये जो आइडियल V है आपका ये कंटेन्ड हो गया U प्लस V में, ये चीज़ हो गई ना। सिमिलरली आप V के एलिमेंट को जीरो कर लीजिए और U को वेरी करा लीजिए, zero plus U one, zero plus U two, zero plus U three, तो आपका U कंटेन्ड हो जाएगा U प्लस V में। मतलब आप वैसे भी ये U प्लस V जो आपका डायरेक्ट सम और लीनियर सम अगर आपको मैं पढ़ाऊंगा वेक्टर स्पेस में तो वहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि दो आइडियल्स का सम कर रहे हैं तो वो आइडियल्स अपने सम में खुद कंटेन्ड होते हैं। ये प्रॉपर्टी भी है कि आइडियल्स का सम अगर आपने दो आइडियल्स का करा है तो आइडियल्स सेपरेटली कंटेन्ड होते हैं, मतलब zero is, sorry U is contained in U plus V and V is contained in U plus V. ये प्रॉपर्टी भी होती है कि आइडियल्स अपने सम में कंटेन्ड होते हैं सेपरेटली, लेकिन यहाँ पे आप देख भी सकते हो इस बात को कि अगर एक एलिमेंट को जीरो ले लिया, एक को जीरो ले लिया, दूसरे को वेरी करा लिया, तो वो यहाँ पे कंटेन्ड हो जाएंगे। तो so obviously U contained in U plus V and V contained in U plus V। अब मुझे बताइए, अगर U आपका कंटेन्ड है U प्लस V में, V भी कंटेन्ड है, अगर दो चीज़ें कंटेन्ड है तो उनका यूनियन भी तो कंटेन्ड होगा। It implies that U union V, देखिए ऐसे बोला जा रहा है, ऐसे बोला जा रहा है कि U प्लस V में, U प्लस V में, U प्लस V में आपका V कंटेन्ड है और U भी कंटेन्ड है, तो ऐसे कह देना U और V दोनों कंटेन्ड है। दोनों कंटेन्ड है का मतलब ये हुआ U union V भी कंटेन्ड है। अगर U कंटेन्ड है सेपरेटली, V भी कंटेन्ड है, तो U union V भी तो कंटेन्ड होगा। It implies that U plus V, U plus V तो आपका आइडियल था ना, प्रूफ करा था आपने। U plus V is an ideal of ring R containing U union V, मतलब U प्लस V आपका नॉन एम्प्टी सेट एक ऐसा आइडियल है रिंग का जो U union V को कंटेन कर रहा है। अभी मैंने आपको एक टूल प्रोवाइड करा था, एक रिजल्ट दिया था ना, अब बस टारगेट इतना है कि इस U प्लस V को स्मॉलेस्ट आइडियल प्रूफ कर दें। ये प्रूफ कर दें कि ये U प्लस V जो आपके U union V को कंटेन कर रहा है आइडियल, ये smallest ideal of the ring R है। अगर U प्लस V को स्मॉलेस्ट आइडियल प्रूफ कर दें, सबसे छोटा आइडियल जो दो आइडियल्स की यूनियन को कंटेन कर रहा है, तो U union V से जनरेटेड हो जाएगा, ये जनरेटेड हो जाएगा। देखिए अब बस थोड़ा सा, थोड़ा सा यहाँ पे लैंग्वेज का डिफरेंस है। Also if there exist another ideal S, अब अगर थो-, यहाँ पे कोई और आइडियल एस एग्जिस्ट करता है, थ्योरेटिकल अजम्पशन है, अगर कोई और आइडियल एस एग्जिस्ट करता है which contains U union V, अगर U union V को कंटेन, ये U प्लस V तो U union V को कंटेन कर रहा है ना, ये यहाँ से U प्लस V आपका U union V को कंटेन कर रहा है, लेकिन अगर U प्लस V के अलावा, ये U प्लस V के अलावा कोई और आइडियल S एग्जिस्ट कर जाए जो U union V को कंटेन कर रहा है, तो पक्की बात है वो आपका, वो आपका कंटेन कर रहा है U union V को, तो U प्लस V को भी कंटेन करेगा।
If there exists another ideal S which contains U union V, then S will also contain U plus V. चूँकि सिचुएशन ऐसी है, देखिए डायग्रामेटिक देखिए, सिचुएशन कुछ ऐसी यहाँ पे बनी है, ऐसी बनी है कि आपका ये ये रिंग है, ये U plus U plus V वाला आइडियल है और इसने U union V को कंटेन करा है, U union V को कंटेन करा है। तो अगर कोई और आइडियल S आएगा, अगर कोई और आइडियल S आएगा जो U union V को कंटेन करे तो वो U plus V को भी कंटेन करेगा, वो U plus V को भी कंटेन करेगा। और it implies that it means U plus V is the smallest ideal of ring R containing U union V। मतलब कि जो आप चाहते थे वही हो गया, U plus V आपका स्मॉलेस्ट आइडियल है। यहाँ पे बस थ्योरेटिकल अजम्पशन है, आप देख सकते हो खुद से। तो U plus V आपका स्मॉलेस्ट आइडियल प्रूफ हो गया, मतलब रिंग के लिए U plus V smallest सबसे छोटा आइडियल है जो U union V को कंटेन कर रहा है। इसके बाद अगर और भी आइडियल एग्जिस्ट करें जो U union V को कंटेन करें तो U plus V से बड़े होंगे। U plus V smallest बन गया, इसका मतलब क्या है, मैंने टूल प्रोवाइड करा था ना आपको, रिजल्ट बताया था कि अगर कोई स्मॉलेस्ट आइडियल है जो यूनियन को कंटेन कर रहा है तो यूनियन से जनरेटेड होगा, that is U plus V generated by U union V। ये प्रूफ हो गया कि आपका जो सम है दोनों आइडियल का वो उनके जन, यूनियन से जनरेट होगा। ये प्रूफ हो गया कि U union V से आपका ये जनरेटेड होगा। दो चीज़ें प्रूफ करनी थी, दोनों आइडियल्स के सम U plus V को आपको U plus V को आइडियल प्रूफ करना था, कर लिया, और दिखाना था कि वो यूनियन से जनरेटेड होंगे, इसको भी दिखा दिया। आई होप आपको सेकंड पार्ट में हो सकता है कुछ प्रॉब्लम हो कि ये जनरेटेड बाय यूनियन कैसे, तो इसके लिए वो रिजल्ट जो मैंने बताया बस उसी को ध्यान में रखेंगे। Ideal generated by a set का कॉन्सेप्ट है वो बाद में मैं डिस्कस कर लूँगा। तो आज की प्रॉब्लम आपको आई होप समझ में आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कुछ अदर प्रॉब्लम्स के साथ, तब तक के लिए आप चीज़ों को रिवाइज करिए।